हलो दोस्तों आज से हम लोग संस्कृत भ्याकरण पढ़ेंगे टेट और सुपर्टिट दोनों के लिए बहुत ही महत्पूर होता है क्योंकि टेट में जब कोई अपना भाशा दो करता है उसमें संस्कृत तीश नंबर का होता है और सुपर्टिट में आप लोगों को पता है क संस्कृत द्याकरण अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया तो हिंदी का जो 30 संस्कृत बहुत डालता है यह संस्कृत कुछ लोगों को संस्कृत समझने नहीं आते कुछ लोग हिंदी दिखा हुआ वर्ल समझने की कोसिस करते हैं तो कुछ तो दिमाज में भोज जाता है ल किसी की जर्त विशेष को रूची लाने के लिए बहुत कुछ और ना पढ़ता है तो रूची कहां से आएगी संस्कृत को पढ़ने के लिए संस्कृत बहुत हैं अब बहुत मायने वाली बात होते हैं अच्छा हम लोग जब शोटे-छोटे राती थे या अभी भी चलते कोई कपड़ा अच्छा दिख जाता है तो हम लोग पता है सारीरिक और मानसिक रूप से उसी कपड़े को देखने लाको देखते हैं कि लिए आप लोग बताईए अब मन खुब कोई भी अच्छा कपड़ा रास्ते में जा रहा है दिख गया या कोई भी पदार्त ब्रह्मा कोई भी इच्छी चीज़ अगर आप लोग बोत दिख जाती है तो हम लोग पता है सारीरिक और मानसिक दोनों शक्तियों उसी पर इस्थापित कर देते हैं दोस्तों डब मतलग क्या होता है पाना या नापना पाने की तो ही दोस्तों ध्यान दीजिएगा यह हमारे मन के अंदर से जाकरित हो जाती है इसलिए रूची को कहा जाता है कि रूची आंतरिक होती है तो जब हम ध्यान लगाएंगे तभी रूचुत पन होगा यहां पर जो कुछ भी मैं आपको अगर पढ़ाऊंगा जब आप ध्यान से उसक अपने विचार से पढ़ाऊंगा जो लिखा गया उसी चीज को अपने अपने ज्यान के द्वारा सरल्तम रूप आपको प्रदान कराऊंगा और यह रूप आपके उस विचार उस ज्यान उस बुद्धी को सरल्तम रूप देगा जो आपके भूश का नहिड़े करेगा आपके अंदर आने वाले उठने वाले हर एक प्रश्न का उत्तर देगा और दोस्तों मैं इलर्निंग दुर्गेश के साथ आप लोगों को संस्कृत व्याकरण का पहला पहला जो भाग होता है जहां से हम लोग इस्टार्ट करते हैं क संस्कृत व्याकरण सबसे पहले वर्ण विचार आता है तो वर्ण विचार को समझते हुए अगर आपने वर्ण विचार को समझ लिया तो दोस्तों हिंदी का और संस्कृत का मिला करके दो कुश्यन आपका तयार हो जाता है और इसी में उचारण स्थान हो जाता है और स्व इसकी उप्योगिता क्या है जैसे मैं आपको कोई भी ध्वन भन ही तो कर रहा हूं जी अगर मैं बोलूगा नहीं तो आप सुनेंगे कहां नहीं सुन सकते ना अब कहा गया नहीं कि भैसी कागे बीन बजाओ भैस खड़ी पगुरा है अब भैस के आगे आप ऐसे बीन बजाओ तो क्या वो खड़ी होके ऐसे से नागिन नांस कभी नहीं कर सकती क्योंकि भैस को हमारी भासा नहीं समझने आती अगर उसको उसकी हवाज में बात करेंगे तो कहने का मतलब यह है तो योकेता बहुत माइन रखता है किसी की चीज में लिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं संस संस्क्रिट क्या है एक भासा है उसे चिए उन भासाओं का अपना एक नेचर होता है अरे ब्रहाई अस्तित्र रहता है यह फ्रमधान्य अपना एक नेचर को तो लिए प्रफित अब देखिएगा यह उतकृष्ट सब्द है अगर इसको और सरलत कुनूम में देखा जाए कि इसी को कहा जाता है क्या सभाव कि इसी को क्या कहा जाएगा सभाव का मतलत ध्यां दीजेगा हम लोग काते हैं तुम्हारी आदस बहुत प्राव है तुम्हारा सभाव अच्छा नहीं है उनका यह सभाव अच्छा नहीं है तो मैं हम लोग उस व्यक्ति का सभाव का मतलब क्या चीज के बारे में बात कर रहे हैं तो वैसे जो धासा होती है धासा की प्रकिती जो होती है वो दोस्तर दोता है इसके सभूती है सभाव जो होता है तो होता ह कि यूं कहांदे कि रिफ्व्र कि रिफ्व श्क्ता है है कि सब्स meeting कि इस भूल Κशलायमाद मीशा चलता रहता है और हे आप लोग ही बतावा किि जब हम लोग अपने काओं में रहते हैं ही के द difaking जेत्र में कुछ शेत्री हैं बोली होती है है जैसे अगर भोज़कौरी में बात किया जाए हम लोगों के हां तो बेसेकली हम लोग तो उत्तर प्रदेश क्ये है थो आगा है जो भोजबरी बोली जाती है माघ जयोड़ी हार एक चीज बोली कि लोग अपने घर से किसी दूसरे 10 किलो मीटर की दूरी के दूसरी जगह जाते हैं तो यहां आईये क्या कर रही है पटाए गत्यात्मक्ता मिली की नहीं मिली, अब आप बताईएगा कि यह धन्यात्मक क्यों है अब इस दो तरीके से समझिएगा एक होता है कि मैंने कह दिया कि पहला चीज़ होता है धन्यात्मक दूसरा लिज़े अफन नाथ अब यहीं से बात को मैं लेके जाओंगा वाड़ विचार पर ध्यान दीजिएगा कि भासा की परिभासा होती है कि जिसके द्वारा हम लोग अपने भाओं और विचारों को एक दूसरे से आदान करें प्रादान करें लें देन करें और भीनिवाएं करें और भाया अगर कहुत सामने आप बात कर रहें हैं तो अगर आप बात कर रहें तो अगर आप की बात उनकों समझ में आ रहीं तो वो तो अगर अगर कि अरें जब आप सुननय वाले वियुद्य के शामणे आप धनि करेंगे तो भो भी धनि करेंगा आपकिसी को मारेंगे तो पतने का पर यह हुआ जो कि भासा होती है थासा के द्वारा हम बश्वचा को और आदान winning प्रदान करतें लेकिन इस भासा ठीक रूप में तो उत्तर आएगा कि नहीं धन्यात्मक रूप में करेंगे तो भासा की प्रकित धन्यात्मक दिया हैं तो घ्टसी लगा सकते हैं अब लोग तो अब ये भासा में जब तक ध्वन नहीं करेंगे अचा अधन्यात्म क्या जहां पे ध्वन रखिया जा हम लोग पता है हम लोगों के घर में जो छोटा रहता है उसके उपर सब लोग अपना अधिकार जमाते हैं तो लोगों का पानी ले आना ये लेके आना वो वेल्टीक अपनें करता है वो भासा नहीं कर लाएगी उसे विचार को जब तक वो ध्वन के रूप में परिवर्तित नहीं करेंगे उसी वी जम्नी की माहूल पर या वरण का माहूल हरी चीज की जानकारी हमारी पुरूजों के द्वारा क्या होता है इंक interpret德 thing तो हम लोग सिगंड भासा के रूप में संस्कृत भासा को चूच करते हैं, तो उस भासा में केवल हमको उसक्त क्या पढ़ना है, केवल ब्यात्रण तोर्षन पढ़ना है, ये भी भाई भासा है, तो भासा की प्रकिती भी कूछ सकता है, तो धन्यात्मा कूपी है और गतशील और भासा को जटक धन के रूप में परनोगां और प correlकर रूप में करें तक वह फासा के रूप लेती होती है तक पुश्य χोए सबसे बिरूप में और भी बंती नहीं है इसलिए भासा की सबसें काई कंन ऊतर it कि यह इसी प्रसा को अगर आपको जानना है कि उस भासा को जानने से पहले आपके प्याकरण विए और व्याकरण में वही चीज बताई जाती है कि तो अंग्रेजी अगर भासा सीखना है तो अंग्रेजी को बढनाना सेखेंगे लिटर शिखेंगे संस्कृर्ट जाना है तो संस्कृत के सिखेंगे हिंदी जानना है तो हिंदी के सिखेंगे तो कहने का तातर ये हुआ अब इस ध्वाणी वर्ड अक्षर पो क्या पाफ ज inve दाठा है धीरे हम लोग अब उसी भाव सब कर दो किな जोंच करकर जो भी कुछ लिखना हो देखने से देखने से और लिखने से बहुत फर्त होता है मैं अपने विचारों को बोल रहा हूं, आप सुन सकते हैं, जिस्तर में आप लिखेंगे, उसमें आपका इसे हाथ चलता रहेगा, तो आपको मस्तिश के से क्रियाह होती रहेगी, आपको वो चीज और अच्छे से याद आता रहेगा, आपको आपको और समझ नहीं कि नहीं, सबसे पहलेज़ सिर्ट को ऑच्छे जानकारी करते संस्क्रित में क्या करते हैं संस्कृत में कोई परिभाशा बनेगी क्याइ Farm school बूखे गया नहीं Але कि परिखनी करते घृवी करْंदी कि में हम लोग आगे बढ़ते हुए यह देखते हैं कि वर्ड की परिभासा क्या दिया गया है 12 ना सास्त्र में वर्ड की परिभासा होती किसी है कि आपको को हर वर्यते अभिव्यन्जते वाल गुप्तमो धनियन शहवर रह वर्यते अभिव्यन्जते अभिव्यन्जित किया जाता हो जिसको कौन है वाल गुप्तमो धनियन वह चोटी सी चोटी धनियन जिसको बयंजित किया जाता है व्यन्जित का मतलब शही रूप देना देवस्थित क किसे कहेंगे मतलब की हमारे मुक्षे उचारित होने वाली वहसार्थक ध्वनी जिसका कभी कोई खंड ना हो उसे क्या कहेंगे कि वर्ड कहते हैं कि न चरह चरण यसमात तद अक्षरम कहने का मतलब यह है प्रवचन की तरह खेखते हुए चलते हैं हम लोग मतलब कि ध्वन की वह छोड़ी सी छोटी वह लगुत्तम सी लगुत्तम ध्वनी अक्षर कुषका नाम होता है जिसका कभी कोई खंड़ना हो अब जैसे देखो जैसे मैंने गिख दिया ठाम भी दिएगा जैसे आपने कहा लोग कर करमाने हाथ होता है अब इसी का को आप लोग के कहीं गया अवर्यते अविव्यंजते वान अगुत्तमों ध्वनी ये में शहवरण और अच्छर को नाचारा अच्छरम यसमात तद अक्षरम करने का मतलब यह वर्ण है कि अपने मुख से जो धननेकाले है इसको हम लोग ने ऐसे यह अऐसे करके उठाएक अगर ऐसे करतिया बताइए ऑदेखे इसको मने खंड कर दिया इसका खंड नहीं किया तो आच्छा मिचा खरन्याव में सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि लिए एसको कोई घंड ना हो हमारे मुख से उचारित होने वाली ऐसी धुनिया जिनका कभी कोई खंड़ना हो उसे क्या का नाम दिया गया है और इसी कुछ नाम से जानते हैं अक्षर के नाम से जानते हैं दोस्तों अब देखते हैं कि वर्ड घोता कितना है संस्कृत में और वर्ड किसे कहते हैं आप संस्कृत में संस्कृत में डोटल वर्ड की संकृति होती है है तो तोड के पहले बता देता हूं लोग जैसा होगा जिसके अलसाद जैसा बात लैंगर वो सब चीज संस्कृत में तेरह सों होते हैं के अब कवरों से देखियेगा अगर संस्क्रिप में पूछेगा फुल स्वरों की संख्या कुछेगा तो तेरा होती है कि अगर स्वर की संख्या पूछेगा तो नव होती है दो तरीवे से तुष्य ना सकता हैं, अगर तुष्य ना कुल स्वरूं की संख्या संस्क्रिप में तो 13 होती है, और केवल स्वरूं की संख्या 9 होती है, इसी 9 को एक नाम से और जाना जाता है, उसका नाम होता है अर्चिक, अब यह देखते हैं, अ, आ, छोटी, बड़ी, उ, अ, बड़ाव, व, भड़ी, ए, आ, को, आ, गिंदें, रेख, दो, तीन, चार, पान, चार, साथ, आक, नाउ, जाद, ग्यारा, बारा और एक और होता है उसका नाम होता है हिंगरी, यही संस्क्रिप के 13 स्वरूं होती है, इतने स्वरूं होते हैं, तिम आप लोग की बताया यही तेरा इंची आपको पता हो गया अब उसके बाद अगर आप से पूछ लेता है कि इस पर सब्यंजन की इतने होते हैं इस पर सब्यंजन की संख्या होती है आप लोगों को पता होगा 25 और पिर उसके बाद अंतस्त वरणों की संख्या कितनी होती है तो आप लोगों को पता होगा कि चान होती है अब हम लोग सब लोग मिल करके इसको गिन लेते हैं कि रहते हैं कि होता कि देखिए है चार चार दुनियाद च्रक्ने बार और बारग पांच 17 1723 के जिरो आसा अहां सवागा अपनों बताहिए अब देखिया दो एक पीन दो फास यही पचास वर्ण होते हैं संस्क्रित पचास वर्ण होते हैं तो यहीं पचास होते हैं प्रचार वर्णों की संख्या कितने प्रकार के हैं किसकी क्या परिभासा होगी इस तरीके से समझेंगे ये आज पूरा वर्ण हम लोगों को खतम कर देना है जैसे ही वर्ण खतम कर देंगे तुरंत उसके बाद महसवर सूत्र को बताएंगे महसवर सूत्र बताने के बाद तुरंत शंद जब महसवर सूत्र आप लोग लर्न कर लेंगे वीडियो देखे देखते रहेगा इस्टेप बाई इस्टिक में डालता रहूंगा और आप ने उसको देखते हुए अपने मन और मस्तित को केंद्रित करते हुए जब तक देकिन लोड्स आप इसी से बना सकते हैं वीडियो तो देखते रहेंगे हमेशा जहां रहेंगे ता रहेंगे लेकिन ये लोड्स जो तैयार करेंगे वो आपको सुपर पिट तक काम तो चलिए अब इसको हमिता करके देखते हैं हम लोग कि वर्य के भेद्ध कितने में थे वर्य को चाह सहा है यह का नाम होता है है और दूसरी का नाम होता है तो सवर किसे कहते हैं यह बहुत पढ़ने सब कोई जानता está जैसे दोस्तों बिडिया और इंधन लिग दिए ध्यान देजेगा आप लोग को समझ पैदा करना चाता हूं. प्रिष्टवह निम्य के पीछे से सहारा कौन दे राये तो इसहतियनी पी रखी उपले को सहारा देने वाल हला हठेली है तो कहले कामने everything है कि अगर ये ऐख वर्ण हिस्वर कहिए डाम पर भी एक वर्ण है इस आ को बोलने में इस आ को पीछे से सहारा फांट दे रहा है हम लोग उचारण करते हैं तो आ के नीचे आ ही आ रहा है अच्छा इसको बोले है कर तो कर के नीचे क्या आ रहा है अही आ रहा है अब देखिएगा यह फर्क है आ के नीचे आ ही है लेकिन यहां कर के नीचे आ है तो अब फर्क ये समझने आता है तो ऐसे वर्ण जो स्वयम उचारित हों उन्हें क्या कहा जाता है स्वर कहा जाता है ऐसे वर्ण जो स्वर की सहायता से उचारित हों तो उन्हें बेंजन कहा जाता है आई बास समझ में ऐसे वह जिनका उच्छान करते समय किसी अन्यवर की सहायता न लेनी पड़े उन्हें श्वर कहते हैं स्वर्ण मुच्छार को और यह दूसरे यह स्वर्ण की सहायता से बोले जाते हैं अब देखिएगा स्वर और देंदर की परहास आम लोगों को पता हो ग जब हम लोग महास्वर सुत्र को पढ़ेंगे तो उसमय अच को क्या करते हैं हलकों कि इसमें कितने वर्णों पाए जाते हैं वह सक चीज की जानकारी हम लोग करेंगे लेकिन यहां पर हम प्रेवर इतना जानना है कि यह स्वर्ण क्यों होता है अच्छा अब देखिएगा स जब को आज किसी यह कहा जाता है कि अच्छ प्रत्याशार में सभी शोरफ पाए जाते हैं किसने बताया था पाणिन महोदक और कभी यह कुश्यन आ जाए कि व्याकरणन सास्तर की सबसे प्रतम पुश्चा कौन है उसका नाम श्कानाय अस्टा अच्छा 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 ऐसे वंड जो सोयमुचारित हैं जो बिना किसी दूसरे वंड की सहाथा से उचारित हैं अब देखिए प्रस्ट यह बनता है कि संस्क्रित च्रवण गुल स्वरुपी संप्र ने बताया था कितने स्वरुपी संक्या होती है संस्क्रित में स्वरों की संख्या अगर स्वरों की संख्या पूछेगा तो आप नो तेरा यह जगह बता सकते हैं अगर पूछा पाणिन द्वारा रचित पुस्तत में स्वरों की संख्या तो आप नो जब यह पूछ लेकित संस्क्रित में कुल स्वरों की संख्या तो आप तेरा पताएंगे कि ठाण ऊंयगे की संख्या तैक्टनी होती है और इसी हल प्रत्याहार में 233 वर्न अब और मंबेते पूरे आते हैं 30 यह तो आपके देखी संख्या तो आप समस्त बेंदिन का मतलब समस्त गटलों की संख्या तैक्जा की सूत अब किना मों तरह होते हैं अब देखेंग हम लोग स्वर के पहले हैं । है अब हरस्वर को एक तरीचे से जा सकता है हेजो से आपकी किस नाम से जासकते हैं अ आक के नाम से अक प्रत्य हार है कि अगर अगर आ जाते हैं तो इस चीज को है लोग देखते हुए अच्छा दोस्तों मैं देखो लिखे अगर हमने कहा आ में जोड दिया जाएगा तो बनेगा क्या हमने एक चीज़ और पूछ दिये पता हो आमें कितनी इसे हमें कितनी एक बरापर कितनी मात्र जों देंगे इसका मतलब आमें कितनी मात्रा होती है, एक मात्रा होती है, आमें कितनी मात्रा होती है, दो मात्रा होती है, तो जब हरस्व स्वरक्षपी परिभासा अगर कभी भी आएगी, यह क्या होता है, जिसका नाम अफ होता है, अगर किसकी परिभासा होगी, तो आप लिखेंगे कि ऐ मतलब एक मात्र को वर्ड जितने ही वो क्या कहthank होता है और इस में अकपत्याहार यही कि अभी और और यहीं को एक नाम से मुन्टः स्वर्गी बोला जाता है किसको बोला जाता है किस हम हरा सुसर को अग प्रत्याहार के नाम से भी आपके जान सकते हैं और इनको बोलने के लिए एक मात्रा की आउसकता पड़ती है जैसे कि इनकी शंख्या पाच जो और इन्हें मूल से भी कहा जाता है गता है आगे चलते हैं कि दूसरा होता है उसका नाम होता है दीर्फफॉर करता है कि मोधिया हमको बोलने के लिए आपको कुछ भीनेंब करना है केवल दो मात्रा लगा दीपाक कित्री मात्रा करें वाली वालागास है अब देखतें हैं नहीं आप बड़ी कि बड़ाओ एए और अवर दो दो चार दो चार दो अगर इनकी संक्य पूछी जाए तो कितनी है आठ है इनको बोलने के लिए कितनी मात्रा की आओ सकता है दो मात्रा की और तीसरे नमबर पे आता है दोस्तों जिसका नाम है प्लूटुसवर प्लूटुसवर कहता है कि भैया हो मुझे अगर आपसे परचान करनी है तो दो से अधित मात्रा वाले वर्ण की प्लूट कर लीजिए आपको में दो जाए आई बस समझे तो सबसे पेटे में उद्धार होता है अब देखिए जब मैं शंदी बताऊंगा तो यह तेर्ड की हो जाएगा तो इसका अवग्र हो इसका तेर्ड का नाम होता है अवग्र है यह वह आदेश कर देता है कि आपको मैं बदल दूगा जब आदेश देता है तो बदल जाता है अई वा समझे जब शंदी पढ़ाओंगा वह अनुस्वार हो जाएगा जब आपको पुरु रूप संदी मैं पढ़ाओंगा तुसमें इस नियम जिक्र भी करूँगा और एक जगा विशर्व संदी में होता है विशर्व को बनाने का नियम तो हाँ हो जाता है तो यह सब चीज बात की बात है पर यहां पे समझे जिस चीज को पढ़ा रहा हूं उसको जानिए च्योंकि आप लोगों को वही चीज यहां पर दूगा जो इस से रिलोट होगा अब यह मिल तो गया और संदी जाना पड़ेगा संदी में बहुत समय लंजागा तो वीडियो बहुत लंगी हो जाए कि छोड़ेते हैं प्लूसर कहता है कि मुझे दोश्य अधिक मात्रा की जर्वत पढ़त बलया की किस गवां को ले करतिंगे जब मोग लोग जैसे अगर मालोग आ गया तो आपे अलाग करना है दियात झान जी जब हम लोग लोग कहते हैं आं या कोई भी गाने में के सुनते हैं अ का कितनी मातरा एंक मात्रा चने कमात्रा से बढ़ते हैं दो मात्रा तीन मात्रा जब यहीं मात्रा आप दोसे अधिक करदेंगे चला जाएगा झाज़ा अगर आका उचारण तो आपने एक बार किया तो हरसु में चला जाएगा अगर आपने धीरे से आ को ऐसे ऐसे बोल दिया दो बार तो इसका मतलब दो मातरा तो धीर उस्वर करने बढ़ारण कर लेगा जब इसी आ का आप उचारण करते चले जाएगा तो यह प्रूट की फ्र की बात कर रहा है ब्लूट की बात कर रहा है अगर इसी आ के आगे इसे दो लिख दिया जाएगा इसका मतलब आप लोगों को पता हो गया अब हम लोग सब्सक्राण करते हैं तो यह स्वर को अज क्यूं कहा जाता है यह मैं इसी के जस्ट इसे बार मैं इक रूंद वीडियो डाउट आप लोड करूँगा और बोल महाश्वर सूत्र के उपर होगा उसमें प्रत्यहार निर्माड करना बताऊँगा महाश्वर सूत्र होता का क्या है निर्ता वशाने नटराज राजो ननाद धकाम नवपंच वारं तो निर्ता वशाने तंडव करते हुए नटराज राजो काउन कर रहा है नटराज अर्था भगवान शू जब तंडव कर रहे थे ननाद धकाम नवपंच नवपांच चवदह चवदह पार डमन बजा दिये तो उसे में से कुछ वड़ निकलते हैं वो चवदह पार निकलते हैं और चवदह पार में वो एक महस्वर सुत्र का रूप ले लेते हैं और महस्वर सुत्र को जब संचित कर दिया जाता है तो व लोग कर दे हमारे घर में दस लोग हैं हमने कह दिया कि हमारे घर में कितने लोग हैं दस लोग हैं तब किसी ने कह दिया कि दस लोग हैं लेकिन दस लोगों का नाम बताओ तच्छा बताओ जब आप दस लोगों का नाम बताओ तो बताओ ये बिस्तार से बताएंगे समय लगे तो जब मैं माहिस्वर्शुत्र को बताऊंगा तुस्सिसमें हर एक चीज को बताता चलेंगा कि कौन सा वर्ण क्या होता है अगोस अगोस है प्रत्न के अधार पर भी ग्रिशंब्रे तब यह अभ्यांतर प्रत्न के यारा और पांच वाले हर एक करेंगे अब यहाँ पर हम दो सल्ते ह्यां चलते हैं व्यंडेंजं हते हैं कि नरफ में अगर अगे देखते हैं मlt 7 नला होता है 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 क्या होता है इस वर सिन दोस्तो स्वर्म में थोड़ा सा एक चीज और छूट गया था उच्छो भी जान लेते हैं यह संभी सवर्म की संख्या चाहर होती है दोस्तों कितनी होती है चाहर नंबर एक एक नंबर दूसरा एक से मिलके बनता है अध्हन और दूसरा क्या होता है आय जो होता है वह अध्हन एसे मिलके बनता है और जो होता है आपका वह मिलके बनता है यहीं चाहर जो है आपका जाता है तो अब उसके बाद है तो अब हम लोग जान लेते हैं कि ब्यंजन के बाएं जो किसकी सहाइता से बोले जाते हैं उन्हें का कहते हैं और ब्यंजन को हल प्रत्याहार से जाना जाता है आगे देखें देखें इन्हें पर जो तो नमवन पूस्रस ना इसपर्स बेंजन को संस्कूत्य काकते हैं का तयो माउ शाहर मतलब कर दो मा वर्ग मतलब मतलब कर बीच में कितने वाट निलता हैं और इस परस बेंजन तो एक नाम से जाना जाता है जिसे कहा जाता है वर्गी बेंजन क्योंकि यह वर्ग में हो जाते हैं इसलिए इसे वर्गी बेंजन भी कहा जाता है इस परस बेंजन भी कहा जाता है संस्त्रिक में कादयों माव शाना है इस पर शाहर अंदर इस प्रत्याहार से जाना जाता है यह प्रत्याहार में चारवन के यह लावन पर तीसरी मवन को सल्फ प्रत्याहार के नाम जाता है शार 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 अधरम हम उसके पाद लास हुता है आर्द लिया है अर्दस्वर का मतलब है यह वह को अर्दस्वर का भी कभी कर लेते हैं इसलिए अर्दस्वर कौनों-कौन से यह वह होते हो आप संजुक्त बंजन देख लेते हैं दोस्तों संजुक्त बंजन जार होते हैं इस पैसे दूरा जाता है आप भ्याद दीजिएगा जैसे नंबर पहले पर आ गया च्छा एक चीज बताइए ता च्छा के नीचे अगर हलंत लग जाएगा तो इसका मतलब छा में से हलंत दग करें किसी भी अगर वर्ड़ के हलंत लगता हैं तो अगर है इसको तोड़ते हैं जब इसके नीचे विलूकर आप ध्यान दीजिएगा तो इसके नीचे हलंत लगा देगा लेकिन यहां पर देखिएगा इसमें हलंत नहीं डगा है तो आप देखिएगा यह हुंदी वाला होता है यह अईसे कर देंगे तो देखिए समय आपने स्वर को जोड़ दिया इसका मतलब यह संतुलित अच्छा एक तरीके से यह देखिए यह संस्कृत का होगा उपर वआला संस्कृत कि उसके नीचे वाला हं रिंन्सी का हो गया और इसके वड़ विन्यास यह किस नहीं होगा वड़ विन्यासं जैसे आप दिखिए अब आप छृषद ना स्वर्ट साहीं ये सही माला जाएगा। ये देखिए अगर इसके लीचे हलत लगा दिया तो दोनों के लीचे हलत में लगा। ये अपने हलत लगाया। और यह दो है कि जान हन इंगा से मिलके बलता है। और श्रक होता है बड़ा श्रक और 10 संस्क्रित में आयोग वाह की संख्या चार होती है दोस्तों कितनी होती है चार होती है कि उपद है कि इनका प्रयोग जो हम लोग संस्क्रित पढ़ते हैं इसमें नहीं होता है अई बस समझ में हम लोगों के इसको जातना पड़ा क्योंकि यह आयोग वाह में आते हैं अगर ऐसे दो बोला मिल जाए इसको विसर्ग करते हैं इसी विसर्ग को ऐसे आदो इधर से कब यह ऐसे होता है कब आप जीह्वा बोली कहेंगे कब उपदमानी जैसे पसे जिए जिमऽा मूली और उपदमानी को कैसे कव करके बीच में नहीं इसके बीच में रहेगा ख के बीच में और ख के बीच में रहेगा तो अब यह जिह्वा मूली नाम होगा और जब पा और ख के बीच में रहेगा तो इसका उपदमानी नाम होता है उसका प्रियों होता है को जैसे हमने कह करोटि कि नि Aside कर पर किसका अर्फ निकलेगा संस्टिप में काहण करता है अभी इसका उचारन वह दो नीकशार ने लगाया है अब इसका क्या उचपा और में पर विशर्ब को अहसे उचारिप करते हैं तो लिखेंगे कह गरोती लेकिन जब इसी को देखिए आख के बीच में जब यह सिंबल कर देंगे जीवा मूली बन जाता है अब इसे इसा भी बना सकते हैं अब देखिए ना अब अहा की जना जब विशर्ब पूरा होता था तो आ इसको कैसे बोलेंगे अब इसको देखिए बोलना है तो करोती अहां नहीं बोलेंगे पूरा विसर्ब नहीं क्योंकि आधा विसर्ब को करोती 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 तो कि अ as a जैसे लोग अम लिए घ्रकात अब cricket अनलकता है इसका उचारण जो होगा तुसी अपक्र बोलें भुड़ने विट्षप एक भुड़ तो इसे लिए इसका परियोग हम लोगों की संस्क्रिट में नहीं होता है और हम लोगों की जानकारी के लिए इसलिए दिया गया क्योंकि संस्क्रिट को चार आयूग वाँ होते हैं हमें नमर एक अन्षौर होता है दोस्ता विशान प्रूपे दिन ही पुरे उचारान स्थान को एक बार अच्छी से बता देंगे अगला जो मेरा वीडियो होगा वो महश्वार्शूत्र पर आधारित होगा जैसे महश्वार्शूत् पढ़ लेंगे संदी के बाद प्रत्य बहुत कठीन होता है लेकिन घारंटी मेरी एक प्रत्य कठीन है मेरे वीडियो कुछ अप्लोड है इसके पहले आप लोग वहां पे जाकर के देखिए तो प्रत्य के बारे में कुछ नकुस जानकारी आपको जरून मिलेगी और मैं लाइ अप्रत्य के बाद बस्तो फिर अगले हम लोग वीडियो में लोग जो तहें लेना